Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ सिम्फोनी कंपनी की ओर से आने वाला Symphony ice cube 27 लीटर वाला Personal Air Cooler, तो जिससे कि मैं लास्ट सिक्स सेवन Month से यूज़ कर रहा हूँ। इसके बाद में इसका क्या कंडीशन है, क्या ये प्रॉपर्ली वर्क करा भी है कि नहीं, क्या ये एयर जो कि कूल करके थ्रो करता भी है कि नहीं, या फिर इसके अंदर जितना भी लीटर हम वाटर पुट करते हैं वो कितना टाइम तक चलता है, या फिर इसकी बॉडी की क्वालिटी अच्छी है भी कि नहीं, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप भी सोचोगे अच्छा सा कूलर परचेस करने के लिए आपका बजट अराउंड फोर थाउजेंड से फाइव थाउजेंड के बीच में है। तो ये मैंने अमेजन से परचेस किया था फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन का। अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये कूलर कोई फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड कोई सिक्स थाउजेंड का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। रिव्यू शेयर करने के पहले मैं आपको बता देता हूँ बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या कंटेंट देखने को मिलेगा। तो बॉक्स के अंदर आपको एक कूलर आएगा, यूजर मैनुअल आएगा और एक वारंटी कार्ड आएगा। ओवरऑल जो कि डायमेंशन की बात करें तो थर्टी सेंटीमीटर इसका जो कि विड्थ देखने को मिल जाएगा, फोर्टी फाइव सेंटीमीटर इसका लेंथ देखने को मिल जाएगा, एटी थ्री सेंटीमीटर इसका हाइट देखने को मिल जाएगा। तो इसलिए आपके कोई भी रूम के कॉर्नर में आ जाएगा। क्वालिटी और डिजाइन की बात करें तो ओवरऑल पूरा प्लास्टिक मटेरियल में बना हुआ, प्लास्टिक मटेरियल बहुत ही बेहतरीन और अच्छा यूज किया गया है, जिसके कारण बहुत ही ज्यादा लाइट वेट है। तो इजिली आप इधर से उधर लेके भी जा सकते हो, उठा के भी लेके जा सकते हो और नीचे आपको चार व्हील्स भी देखने को मिल जाएगा। तो आप इजिली इसे जो कि इधर से उधर मूव भी कर सकते हो, वन रूम से हॉल में, हॉल से किचन में, कहीं भी लेके जा सकते हो। पावर कंजप्शन की बात करें तो अराउंड आपको वन हंड्रेड फाइव वॉट का ये जो कि यूज करेगा इलेक्ट्रिसिटी। कूलर के फ्रंट में बॉटम में जो कि वाटर इंडिकेटर दिया गया है, जिससे पता चल जाएगा इसके अंदर अब कितना पानी बचा हुआ है। जैसे कि इसके अंदर वाटर की कैपेसिटी की बात करें अराउंड आपको सत्ताईस लीटर की कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। तो एक बार आप फील करोगे तो अराउंड आपका बारह से तेरह घंटा में भी तीन घंटे तक इजीली चल जाएगा। इसके बाद में आपको फिर से फील करना पड़ेगा। तो आप समझ लीजिए हर दो दिन से आपको इसे फील करना पड़ेगा। समर के सीजन में रेगुलर आप नाइट में इसे यूज कर रहे हो तो वाटर और आइस चैम्बर भी आपको इंडिकेटर के ऊपर ही देखने को मिल जाता है। तो इजिली इसके अंदर आप है ना डायरेक्ट पाइप के थ्रू भी पानी भर सकते हो, मग के थ्रू भी भर सकते हो। तो सत्ताईस लीटर की कैपेसिटी है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कोई भी नल के इधर आप पाइप लगा के भरिए, जिससे कि फास्ट ये फील हो जाएगा। अब स्विंग की क्वालिटी की बात करें तो वो भी पूरे प्लास्टिक मटेरियल में बने हुए, प्लास्टिक मटेरियल बहुत ही बेहतरीन और अच्छा यूज किया गया। और सामने आपको राउंड डिजाइन देखने को मिल जाता है, जहां से हमारा एयर थ्रो होएगा। और ऊपर की साइड में आपको दो नॉब देखने को मिलेगा। एक नॉब से आप इसकी स्पीड को कंट्रोल करोगे तो आपको तीन सेटिंग देखने को मिल जाएगी स्पीड कंट्रोल के अंदर। सबसे पहला आपको मिनिमम, बाद में मीडियम, बाद में मैक्सिमम। और इसके बगल में आपको एक और नॉब देखने को मिलता है, तो जिसके थ्रू आप पंप और स्विंग को कंट्रोल करोगे। फॉर एग्जाम्पल आपको पंप को ऑन रखना है तो आप फर्स्ट वाले पे रख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपको पंप और स्विंग को दोनों को ऑन रखना है तो आप सेकंड वाले पे इसे टर्न कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपको ओनली स्विंग को ऑन रखना है तो आप फोर्थ वाले पे इसे टर्न कर सकते हो। तो आपके कंफर्ट के हिसाब से आप जैसा चाहिए वैसा सेट कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं साइड की डिजाइन की। तो साइड में आपको हनीकॉम्ब के पैड को यूज किया गया है, जिसके कारण है ना ये बहुत ही सिंपल और इजी हो जाता है क्लीन करना। और जो भी आपका एयर बैक साइड से खींचेगा उसे बहुत ही ज्यादा प्योरीफाई करके आगे थ्रो करता है। हनीकॉम्ब का पैड जो कि एज कंपेयर टू पुराने वाले कूलर में जो कि घास जैसे रहते तो वो क्लीन करना भी बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है, पर हनीकॉम्ब का पैड बहुत ही बेहतरीन और अच्छे आते हैं और इजी टू क्लीन रहता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि ये कूलर कितने बाय कितने रूम के लिए परफेक्टली। तो मैं स्क्वायर फीट की बात करूँ तो अराउंड आपको दो सौ से अढ़ाई सौ स्क्वायर फीट के एरिया के लिए कूलर एकदम परफेक्टली। इससे ज्यादा बड़ा एरिया हॉल वगैरह तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप इसे बड़ा वाला कूलर की ओर जा सकते हो।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जब आप इसे यूज़ करोगे इसके अंदर से कितनी नॉइस आएगी, तो आपको थोड़ी इसके अंदर नॉइस देखने को मिलेगी और कोई भी कूलर हो गया उसके अंदर से आपको नॉइस देखने को मिलेगी। जैसे कि एसी के अंदर से काफ़ी कम नॉइस आती है तो एसी हमारी एक्सपेंसिव भी होती है, पर कूलर हमें जो कि हमारे रूम को कूल भी करना रहता है तो इस हिसाब से थोड़ा प्राइस रेंज में भी रहता है। तो जैसे कि आप इसे थोड़ा फास्ट करोगे तो आपको थोड़ा नॉइस देखने को मिलेगा, जिस तरह फैन के नॉइस आते हैं, और मीडियम और स्लो पे आपको इतना नॉइस देखने को नहीं मिलेगा। और इस कूलर के अंदर आपको एस की टेक्नोलॉजी भी देखने को मिल जाती है। फॉर अचानक से कोई भी आपके सॉकेट में शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो ये ऑटोमेटिकली जो कि टर्न ऑफ हो जाएगा, तो आपके कूलर की मोटर वगैरह कुछ भी चीज़ नहीं जलेगी, तो वो सारी चीज़ें आपकी सेफ रहेगी। सो इस कूलर के बारे में मैंने सभी चीज़ डिटेल में बता दी है, कुछ भी चीज़ मैं भूल गया तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये मैंने अमेजन से परचेज किया था 4999 का। अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम है कूलर कोई 5500 कोई 6000 का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेज किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेज किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। और आप ये वीडियो 2022 या फिर 2023 में देख रहे हो तो सिक्स Month में हमारे कूलर भी अपडेट होते रहते हैं, तो जो लेटेस्ट वाले रहेंगे उनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो आप आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.